सभी को सुख देने की क्षमता भले ही हमारे हाथों में न हो, परंतु किसी को दुख ना पहुंचे ये हमारे हाथ में ही है। यानी हम पर निर्भर करता है कि अगर हम किसी को खुशी नहीं पहुंचा सकें तो कोई बात नहीं, परंतु कम से कम हमारी वजह से उसे दुख नहीं पहुंचना चाहिए। और खासकर जो आपके अपने हैं उनकी खुशियों का विशेष रूप से ध्यान रखें। किसी भी व्यक्ति का अगर आप दुख नहीं बढ़ाएंगे तो वो अपने आप में ही उसे खुशी प्रदान करने के समान है। इसीलिए किसी को भी दुख देने से पहले दस बार सोचें, खासकर अपने शब्दों पर ध्यान रखें। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ 25 सितंबर बुधवार का दैनिक राशिफल। और सबसे पहले आते हैं आज के panchang पर। आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि आज है, जो कि दोपहर बारह बज के दस मिनट तक रहेगी। उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आद्रा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि दस बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मिथुन राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। वरियान योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो तिल खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज मैं भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए कुछ विशेष उपाय लेकर उपस्थित हुई हूँ, तो इन उपायों को आप अपने जीवन में जरूर उतार कर भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करें। तो शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। मंगल चंद्र का लक्ष्मी नारायण योग आज के दिन आपको राजनीति में बहुत अच्छा लाभ दिलवाएगा। छोटे भाई बहनों के साथ चल रही कहासुनी समाप्त हो जाएगी। पैतृक संपत्ति संबंधी जो भी वैचारिक मतभेद या वाद विवाद की स्थितियां हैं वो बातचीत के माध्यम से सुलझ जाएगी। आज के दिन आपकी कोई बड़ी इच्छा भी पूरी होगी और कोई बड़ी सफलता के योग बनेंगे। ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं वृषभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन धन संबंधी समस्याएं आपके जीवन में खत्म होती हुई दिखाई देगी। आपकी कोई बड़ी इच्छा पूर्ण होने से आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। आज के दिन यात्राएं सुगम रहेगी और आज के दिन कोई बड़े और विशेष कार्य में आपको बड़ी सफलता के योग बनेंगे। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा और परिवार वालों से कुछ शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। आपको ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपको कोई भी कार्य करना है तो अपने घर के बड़ों का मार्गदर्शन लेकर चलें। आज के दिन अचानक धन लाभ के योग बनेंगे और कहीं से अटका हुआ पैसा आपका छूट जाएगा, यानी मनी फ्लो में आ रही प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। आज के दिन कैलकुलेटिव होकर सोचें, कोई भी कार्य करने से पहले उसमें प्लानिंग करना बेहद आवश्यक है। उसकी स्ट्रैटेजी और प्लानिंग बनाकर चलें, जल्दबाजी में कोई भी कार्य न करें। आपको बुधवार के दिन नहाने के पानी में चुटकी भर हल्दी डालकर नहाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आपके खर्चे कम होंगे और आवक अधिक होगी। आप अपने खर्चों को बैलेंस करते हुए दिखाई देंगे। वहीं उधार की स्थितियां आपके जीवन से खत्म हो जाएगी, यानी कर्ज की स्थितियों से मुक्ति मिलेगी। परंतु आज के दिन ध्यान रहे कि आपको किसी को भी उधार नहीं देना है। आज के दिन आपकी इच्छाएं पूर्ण होगी और विदेशों में रह रहे रिश्तेदारों के साथ में रिश्तेदारों से कुछ शुभ और मांगलिक समाचार आपको प्राप्त होंगे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन अचानक धन लाभ की परिस्थिति आपके जीवन में लेकर आएगा। आपकी इच्छाएं पूर्ण होने से आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। आपका लेवल और सर्कल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन यात्राएं सुगम रहेगी। बुधवार का व्रत करें और केले के पेड़ में जल अर्पित कर उसकी पूजा आराधना करें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन टेक्निकल फील्ड से जुड़े हुए लोगों को बहुत अच्छा लाभ दिलवाएगा। अगर आप ऑटोमोबाइल से संबंधित कुछ भी काम करते हैं, आपका कोई गैराज है, आप कोई सर्विस देते हैं, तो डेफिनेटली आज के दिन आपको उसमें बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स जो भी हैं उनको मनवांछित परिणामों की प्राप्ति होगी। वहीं अगर आप इंजीनियर हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, तो अधिकारी आपको कोई बेटर अपॉर्चुनिटी आज के दिन दे सकते हैं। पीले रंग के वस्त्र आपको धारण करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। कार्य सुचारू रूप से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सावधानी भरी रहेगी। वहीं आपकी कोई बड़ी इच्छा आज के दिन पूरी होगी। आध्यात्मिक कार्यों में मन अधिक लगेगा। भगवान विष्णु की प्रतिमा और चित्र के सामने घी का दीपक जलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कोई भी इंपॉर्टेंट मीटिंग है तो उसमें बड़ी सफलता मिलेगी। ससुराल वालों से शुभ समाचार प्राप्त होंगे और आज के दिन मांगलिक कार्यक्रमों में आपकी भूमिका देखने लायक रहेगी। आप आपको अपने माथे पर हल्दी, चंदन या फिर केसर का तिलक लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन व्यापार में आ रही दिक्कतों को दूर करेगा। व्यापार से संबंधित शुभ समाचार भी आपको प्राप्त होंगे। आज के दिन लाइफ पार्टनर का सहयोग मिलेगा और उनसे आर्थिक लाभ भी प्राप्त होगा। घर में शुभ कार्य हो सकते हैं। भगवान बृहस्पति को पीले रंग की चीजें बहुत पसंद है, इसीलिए इस दिन ब्राह्मणों को पीले रंग की वस्तुएं जैसे चने की दाल, फल आदि का दान करें। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्या हो सकती है, इसलिए अपनी स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में आपको आज के दिन नहीं करना चाहिए। आज के दिन जो भी कार्य करें प्लानिंग के साथ उतरें। बुधवार के दिन सुबह के समय चने की दाल और थोड़ा सा गुड़ घर के मुख्य द्वार पर रखें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कुंभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। करियर को लेकर जो भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं वो आज के दिन जरूर ले लें। आज के दिन करियर को लेकर शुभ समाचार जरूर मिलेंगे। आज के दिन स्टूडेंट्स को पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हुए दिखाई देंगे। पढ़ाई में पेरेंट्स और टीचर्स दोनों ही आपको अप्रिशिएट करेंगे, आप उनको प्राउड फील करवाएंगे। आज के दिन कला के क्षेत्र में मान सम्मान मिलेगा। वहीं आज के दिन खेल कूद में भी आपको सम्मानित किया जा सकता है। आपको बुधवार के दिन ना तो किसी को उधार देना चाहिए, नहीं किसी से उधार लें। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी बड़ा निर्णय आपको नहीं लेना चाहिए। यात्राएं आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। आज के दिन कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। कोई बड़ी इच्छा भी आज आपकी पूरी होगी और प्रॉपर्टी से संबंधित मामलों में आज के दिन बड़ी सफलता मिलेगी। बुधवार के दिन सत्यनारायण की व्रत कथा जरूर सुने और पढ़ें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। तो ये है 25 सितंबर बुधवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।